Welcome to S academy. Bihar के स्टूडेंट्स के लिए आज के प्रभात खबर में बहुत ही अच्छी न्यूज़ दिया हुआ है और इसमें बताया गया है कि उच्च माध्यमिक विद्यालयों में होगी तैंतीस हज़ार नौ सौ सोलह शिक्षकों की बहाली। तो पूरी खबर को हम लोग चलिए देखते हैं कि आखिर क्या दिया हुआ है। इसमें दिया गया है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में मंगलवार को राज्य कैबिनेट की बैठक में 10 एजेंडों पर मुहर लगाई गई और कैबिनेट ने राज्य के माध्यमिक विद्यालय विहीन पंचायतों में स्थापित किए जा रहे उच्च माध्यमिक शिक्षकों के तैंतीस हज़ार नौ सौ सोलह पदों की सृजन की सहमति दी है। यानी इतना जो पोस्ट है टीचर की, इस पे मुहर लग गया है और ये फाइनली हमारा वैकेंसीज इतना पास हो गया है बिहार सरकार के द्वारा और इतना वैकेंसीज आने वाले दिनों में देखने को मिलेगा। तो जो भी स्टूडेंट्स बीएड और डीएड किए हुए हैं और बिहार में टीचर बनने के सपना देख रहे हैं, वो तैयारी में जुट जाएं, क्योंकि बहुत ही जल्द इसका नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा बिहार सरकार के द्वारा। और भी आगे दिया गया है, इसमें Computer Science के लिए भी अच्छी खबर है कि इसमें माध्यमिक शिक्षकों के बत्तीस हज़ार नौ सौ सोलह पद और कंप्यूटर शिक्षक के लिए एक हज़ार पद शामिल है। अब इन पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। यानी यहाँ पे Computer Science के लिए भी बहुत ही अच्छी खबर है कि यहाँ पे एक हज़ार पोस्ट Computer Science के लिए भी है, जो कि बीटेक किए हुए हैं या फिर एमसीए स्टूडेंट्स हैं, तो वो सब भी इस पोस्ट पे अप्लाई कर सकेंगे। और आपको बता दें, इससे पहले Computer Science का स्टेट एग्ज़ाम हुआ है और इसका फाइनल रिजल्ट जल्द ही लॉकडाउन के बाद देखने को मिलेगा। तो हमारे साथ बने रहिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। ऐसे ही न्यूज़ अपडेट्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.